बोडी के किसी भी पार्ट पर लगाए और उसका काला पन हटाकर गोरी थवचा पाए नमश्कार दोस्तों हम आपके लिए बेहदी खास उपाई लेकर आए हैं आपके शरीर के किसी भी डाक एरिया पर जो आपका एरिया काला पढ़ चुका है उसे साफ और सुन्दर बनाईए इनर्थाइस गर्दन और एकसर हमारे प्राइवर्ट पार्ट के पास का एरिया दोस्तों दिरे डाक पढ़ने लगता है जो कुछ समय बाद और भी काला और धपा दिखाई देता है लेकिन दोस्तों ये जो उपाई है ये उपाई आपका एक हफ़ते में ही आपके डाक एरिया को साफ करना शुरू करेगा और कुछ समय बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी बोड़ी से डाक एरिया पूरी तरह से खतम हो जाएंगे तो आईए जानते हैं इस उपाई के बारे में इस उपाई को दोस्तों हम यहाँ पर दो तरीके से करेंगे पहले उपाई में हम यहाँ पर बोडी के काले पार्ट्स को पूरी तरह से खतम करेंगे जिस्ते कि धीरे धीरे वो साफ होने लगेंगे और दूसरे उपाई से हम उसे गोरी और सुन्दर बनाएंगे पहला उपाई दोस्तों बहुत ही असान है इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे कोफी को स्किन को एक्सवलेट कर दोस्तों डाक एरियस को रिमूब करने के लिए कोफी बहुत ही फायदेमन है अब यहाँ पर एक चमच कोफी लीजे और इस तरह से खाली गटोरी में डाल लीजे आप दोस्तों चाहे तो कोफी कुछ ही इस तरह से ये नैस काफी की भी ले सकते है याप कोई भी कोफी एक से दोर पे की आपको असानी से मिल जाएगी कोफी डालने के पाद अगली चीज़ों हम यहाँ पर लेंगे वो है दोस्तों बेकिंग सोडा आप दोस्तों यहाँ पर इस तरह से बेकिंग सोडा लीजे आप ध्याने के दोस्तों आपको बेकिंग पाउडर नहीं बेकिंग सोडा लेना है आप बेकिंग सोडा का एक चमज जो है इस कोफी में डाल दीजे स्किन की डाकनेस रिडियोस करने के लिए baking soda दोस्तों बहुत ही फाइदेमंद है और इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे coconut oil को यानि की नारियल तेल को और यह जो नारियल तेल है हम यहाँ पर इसके 2 चमबज इसमें मिलाएंगे अब 2 चमबज जिसमें नारियल तेल डालिए नारियल तेल की मसाथ से दोस्तों हमारी डाक स्किन बहुत ही तेरी से लाइटन होती है अब हमेने यहाँ पर मिक्स करेंगे आप दोस्तों ने 1-2 मिनट तक अच्छे से हिलाईए और यह जो पेस्ट है कुछ इस तरह से हमारा तयार होगा यह पेस्ट दोस्तों आपके डाक स्किन है वहाँ पर आप इसे लगाईए आप जो हैं दोस्तों इसे थोड़ा सा अपने हाथों पर इस तरह से लगाईए और अपने डाक स्किन के उपर इसे रब कीजिए आपको दूस्ते से हल्की हातों से एक से दो मिनट तक अच्छे से रब करना है आप इसे धीरे धीरे रब कीजिए जिससे ये जो है आपकी स्किन को exfoliate कर उसकी डाकनेस को खतम करेगा और इसका कालापन खतम होगा दो मिनट तक अच्छे से रब करने के बाद आप दुस्ते से 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए और डाक एरिया को संदर और गोरा बनाने के लिए आप यहाँ पर लीजिए एक टमाटर को आप दुस्ते इस तरह टमाटर लीजिए और इसे ग्राइंड करके इसका जूस बना लीजिए आप यहाँ पर इस तरह से जूस बनाईए और इसका एक चमबर जो है आप एक खाली करटोरी में डाल लीजिए और इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे दही को तवचा को मोश्चरेस कर उसका फेर करने के लिए दही बहुत ही फायदिमन है आप यहाँ पर एक चमबर दही डालिए और दही डालने के बाद आप इपने अच्छे से मिला लेंगे और यह जो पेस्ट है दोस्तों होना तयार हो जाएगा अब आप यहाँ पर इस पेस्ट को कपड़ी की मदश से उतार लीजिए आप कोई भी पुराना साफ कपड़ा लीजिए और इससे यह जो है इस पेस्ट को इस तरह से उतारिए आप इसे अच्छे से उतारिए और इसके बाद लीजिए आप इस पेस्ट को आप दोस्तों यहाँ पर इस पेस्ट को इस तरह से अपनी तवचा पर लगाएं और इसे अच्छे से अपने dark area पर cover कर ली आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप इसे अच्छे से इस तरह से लगाएं और इसके बाद दोस्तों आप इसे सोखने के लिए छोड़ दीजिए सोखने के बाद आप दोस्तों किसी भी कपड़े की मदद से आप इसे साफ कर सकते हैं और उसके बाद आप इसे पानी से धोलीजिए शरीर के किसी भी हिस्से पर लगाने से दोस्तों यह एक हफ्ते में ही आपको result दिखाने शुरू करेगा आपकी दोस्तों गर्दन से आपकी अंडर राम्स का कालापन और थाइस के आसपास के कालापन को यह पूरी तरह से खतम करेगा और आपको साफ और सुंदर तवचा देखने को बलेगी आज की जानकारी वैसे यही तक थी पसंद आदियों से लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब पढ़ें ताकि इस तरह की वीडियों आपको में रहें वीडियों को देखने के लिए धन्यवाद